वही लखनों में आयोजित कैबिनेट की बैठक में योगी आदितेनाच सरकार ने पूर्व मंत्री और सपा के राष्ट्य महासचीव आजम खान को बरा जटका दिया है समाजवादी पार्टी नेता आजम खान की जोहर ट्रस्ट से जमीन वापस लेने के प्रस्ताव को सरकार ने मंजूरी दे दी है आपको बता दे की कैबिनेट में जोहर ट्रस्ट से जुरा प्रस्ताव रखा गया था इस पर कैबिनेट ने विचार के बाद मन्जूरी दे दी है दरसल रामपूर विधायक आकास सक्सेना नी सोमवार को सीएम योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की थी इस क्रम में उन्होंने जोहर ट्रस्ट को गलत तरीके से जमीन देने का मसला उठाया था आजम खान ने करीब एक सो करोर की जमीन जोहर ट्रस्ट के नाम पर दी थी जिसके बाद कैबिनेट की बैठक में नियमों का उलंगन कर जमीन लीज पर लिए जानी का मामला रखा गया योगी कैबिनेट ने प्रस्ताप पर विचार करते हुए जमीन वापस लेने के प्रस्ताप पर मुहर लगा दी है के पास चल रही थी हमने इसकी शिकायत की थी शिकायत में हर बिंदू सही पाया गया आजम ने हमेशा रामपुर में सरकारी स्कूलों की अगर हम बात करें वहां के बच्चों के भविश्य बरबात करने का काम किया चालिस साल विदायक रह दे के बाब दूद एक बार भी आज किसी सरकारी स्कूल की मरम्मत तक कराने उस स्कूल में नहीं गये वहां शिक्षा का विश्य करन किया वो चाते थे कि शिक्षा से जो भी कुछ हो वो उनके पास आना चाहिए लोग सबाब में खड़े होकर बयान दिया जाता है कि मैं रामपुर के बच्चों को बीश्य पढ झाल